अपने प्यार को पाने के लिए एक लड़की प्रोस्ट्रूट बन जाती है ये स्टोरी हमारी 1600 में वेनिस की है तो उसे को डिजान्स कहा जाता था क्या अब वो अपना प्यार पाप आएगी? हलो फ्रेंड्स आज के हमारी मुवी 1998 की डेंजरस ब्यूटी ये एक रियल स्टोरी पर बेस्ट मुवी है ये मुवी हमें उस वक्त की सिचुएशन को सोचने पर मजबूर करकर जाती है तो अंतक इस वीडियो को जरूर देखेगा अगर आपको वीडियो चलगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरूर करतीजे अगर बिना किस तरीके एक्स्पेलिशन स्टार्ट करती है मुवी स्टार्ट होती है और वेनेस के कनाल से कुछ कोडिशन जाती हो हम देख सकते है सारे लोग उनके लिए दिवाने थे इस बारे में हमाई में गैरेटर वेरोनिका को पता चला तो अपनी फ्रेंड के साथ इने देखने के लिए चली जाती है आज बहुत दिनों बात वेरोनिका की जो फ्रेंड थी उसका ब्रदर फिर से टाउन में वावपस आया था उस ब्रदर का नाम था मारको मारको अपनी सिस्टर से मिला और वही पर वेरोनिका को भी देख लेता है वो से बच्पन से जानता था पर अब वो बड़ी हो चुकी थी तो उसकी ब्यूटी उसे बहुत अच्छी लगती है एक दूसरे को ये दोनों बहुत अच्छे लगे थे रात में वेरोनिका ने अपनी मदर से पूछा इस शादी किस तरीके से होती है मदर ने का कि एक तरीके का बारगेन होता है दूसरे को क्या दे सकते है इस पर है डिपेंड करता है कि आपर एक तरीके से डावरी के बार में बात चल रही थी वेरोनिकाने का कि अजर सच्चा प्यार हो तो इसमें इस तरीके की बारगेन की क्या ज़रुआ थे वेरोनिकाओ की मदर गह थी कि इस तरीक से चीज़े नहीं होती है वेरोनिकाओ को हमेशा से पढ़ना अच्छा लगता था मारकों से उसे प्यार हो गया तिसके बार में वो पोईटरी लिख रही थी उसका प्रदर है देखकर उसे टीज करता है यही जब वो पढ़ रहा था तब ही नीचे मारकों पहुझ गया उसके लिए वो गाना गाता है यह देखकर उसके पीछे पीछे वो भी नीचे आके मारकों ने उसे पोईटरी पढ़कर सुनाए एक बुख उसे दी और कहा कि यह बुख तुमारे लिए है जब मैंने इसे बाई किया था तो मुझे नहीं लगा था कि मैं तुमारे लिए बाई कर आओ पर यह हमेशा तुमारे लिए ही थी उसे लगता है कि शायद वेरोनिका बहुत ही यंग है इन दोनों में कुछ हो नहीं सकता पर वेरोनिका उसे ही पागल समझती है इसके बाद इन दोनों ने किस कर लिया वेरोनिका रियलाइज करती है कि यह सब करना गलत है पर इस दोनों अपने आपको रोक नहीं पाए एक राद मारको की सिस्टर की वेडिंग की पार्टी चल रही थी उसका मैरेज एक ओल्ड मैन से कर दिया गया था वेरोनिका को यह बहुत गलत लगा पर मारको ने कहा कि उसकी पोस्ट बहुत ही बड़ी है इस वज़े से चल जाता है मारको के फादर वेरोनिका और मारको को साथ देखते है वेरोनिका कहते हैं कि दोनों प्यार में है वो मारको के पास है उन्होंने कहा तुम कभी भी उसके साथ शादी नहीं कर सकते है इस बात को जादा मत बढ़ा रात में जब दोनों एक साथ थे हैं तो मारको ने वेरोनिका को बता दिया कि हम दोनों कभी भी एक दूसरे से शादी नहीं कर सकते वेरोनिका बुछती है तो फिर तुम मेरी लाइफ में आये ही क्यों मारको ने का मैंने बहुत राय किया था अपने आपको रोकने का पर मैं रोक नहीं पाया वेरोनिका कहती है तो फिर हम एक साथ ही रहती है और मारको एक कर नहीं सकता था मारको कहता है कि मेरे एक ड्यूटी है जो मुझे निभानी पड़ेगी वेरोनिका इस बात से बहुत ज़्यादा हर्ट होगे रात में रो रही थी और उसकी मदर उसके पास आल दिया उसे उसके बार में सब कुछ पता था मदर गहती है उसे पाने के लिए तुम उसे शादी करो एक कमबल सरे नहीं है तुम कोर्टीजान भी बन सकती हो ये वेरोनिका को बहुत गरत लगा पर मदर ने कहा कि में भी कोर्टीजान हुआ करती थी तुम्हारे फादर ने हमारे सारे पैसे उड़ा दिया तुम्हारे ब्रदर को भी एक अच्छी जॉब लगनी चाहिए इस वज़े से तुम्हें अब अपनी फैमिली को सपोर्ट करना चाहिए तुम्हें कोर्टिजान बनना पड़ेगा उसनों से समझाया कि कोर्टिजान को बहुत फ्रीडम होता है लाबरे की एकसेस भी तुम्हें मिलेगी जहाँ पर तुम सारी चीज़े पढ़ पाऊगी उसकी मदर फिर वहरोनिका को ट्रेन करना स्टार्ट कर देती है आदमियों को किस तरीके से ही जाना है उनकी इगो को किस तरीके से पैंपर करना इस सारी चीज़े वहरोनिका सीख लेती है मदर ने का कि हर एक आदमी को हैंडल करने का अएक अलग वे होता है इसके बाद वहरोनिका रेड़ी थी एक अमीर आदमी के साथ आज रह दो पार्टी पर आती है इसी पार्टी पर मार्को भी आया हुआ था उसे जब वेरोनिका के बारे में पता चलता है उसे बहुत बुरा लगा वेरोनिका आज उसे बहुत ही गलत ट्रीट करती है कहती है जैसा तुमने मुझे ट्रीट किया था मैं तुमें वेसे ही कर रहे हूँ इन दोनों को बात करता देख, वेरोनिका के बास वो अमीर आदमी आ गया, उसे उसके साथ लेकर जाता है, आज यहाँ इस पार्टी में पोएटरी चल रही थी, मारको का फ्रेण ने पोएटरी कर रहा था, मारको सबसे कहता है कि वेरोनिका भी पोएटरी कर सकती है, फिर वेर से उसने कमाई थे इस सारे पैसे उसे दे देती वेरोनिका को यह देखकर बहुत अच्छा लगा और इस काम के लिए अब वो पूरी तरीके से रेडी थी उसकी ब्यूटी की वज़े से उसके बहुत सारे कमपनी एंजॉइ करे वेरोनिका भी उसके पास आई कहा कि तुम मझे पार नहीं सकते इसमें बहुत मज़ा है वो उसे इरिटेट करकर वहाँ से चली जाती है आज वो मारको के अंकल के पास आई हुई थी वो पैरलाइस्ट है पर फिर भी उन्हें बहुत अच्छे से ठीट कर बेरोनिका आज उसे फिर से इग्णोर कर देती है वेरोनिका एक बहुत यच्छी पोईट है तो उसे फिर से एक पार्टी में बुला गया था लगलाद एक से तुम बहुति अलग परसक्वेक्टिस मिलता होगा क्यों ना हम दोनों भी इंटिमिट हो जाए वेरोनिका कहती क और मारको फिर से बात करते हैं, मारको गहता है, तुम्हारी ब्यूटी बहुत ही क्रूल है, जो लोग इसे पानी पाते हैं, इनके लिए बहुत ही क्रूल बन जाती है, वेरोनिका गहती कि इसमें ही तो मज़ा है, अगर तुम मुझे पा सकते हैं, तुम मुझे बोर हो जाते है मारको ने कहा कि मैंने जो भी किया आज तक मुझे इसका पच्चता हुआ है मैं कभी भी तुमसे बहुत नहीं हो सकता वेरोनिका यह सब सुनकर वहाँ से चली गई अगली दिन मारको के फादर उसे बात करते है उन्होंने उसके लिए एक बहुत ही बड़ा रिष्टा लाया हुआ था इस वज़े से मारको के एक अच्छी पोस्ट मिलेगी वेरोनिका एक लाइन के साथ थी पर मारको बहुत जादा पी लेता है और वेरोनिका के पास आता है उसने अपनी शादी के बारे में उसे बता दिया वेरोनिका गया दिये कि I hope कि तुम्हें इस शादी से बहुत फायदा हो इसके बाद मारको के शादी हो गए और हम डारेक्ली हस्बन वाइफ को एक साथ देखते है मारको अपनी वाइफ से पुछता है तुम अपनी लाइफ से चाहती क्या हो उसकी वाइफ ने का कि मैं सिर्फ तुम्हारे ले एक अच्छी वाइफ बनना चाहती हूँ उसने भी जबरदस्ती शादी की हुई थी तो इस वज़े से उसके कोई भी डिजाइस नहीं थे ये बाद मारको को अच्छे नहीं लगती है वो वहरोनिका से प्यार करता है क्योंकि वहरोनिका में एक पसनलेटी है वो रीड करती है, पोईटरी करती है एक दिन फिर से पार्टी चल रही थी, वहाँ पर मारको का फ्रेंड पोईटरी करने के लिए आया हुआ था वहरोनिका की वज़े से हो हर्ट है, इस वज़े से उसे बहुती बुरी चीज़े बोलता है इन दोनों ने फिर तलवार उठा लिए, एक दूसरे से वो पोईटरी और तलवार से फाइट करते है ये फाइट बढ़ती चलीगी, मारको का फ्रेंड वहरोनिका को मार ही डालता पर उसके पहले मारको ने उसे बचा लिया, मारको फिर उसे देखने के लिए उसके घर पर आता है ये दोनों आज इंटिमेट हो गए, मारको का फ्रेंड बरबाद होकर स्टीर्स में पढ़ा हुआ था उसके पास चर्च का एक आदमी आया, वो गहता है, तुम अपने बात से पुरी तरीके से भटक चुगे हो तुमारी डिजायर ने तुमें बंदी बना लिया है, हम तुमें अच्छा वे दिखा सकते है मारको के फ्रेंड ने चर्च को जॉइन कर लिया, इंटिमेट होने के बाद मारको वेरोनिका से गहता है, अब तुम सिर्फ मेरी हो जाओ, उसे किसी के साथ भी शेयर नहीं करना चाहता वेरोनिका कहती कि मैरा प्रोफेशन है, फिर मैं पैसे कैसे कमाऊंगे मारको से सब कुछ देने के लिए रेडी था, पर वेरोनिका उसे मना करती है, क्योंकि फिर उसे मारको पर जिन्दा रहना पड़ेगा अगर उसका इंट्रेस चला गया, तो वेरोनिका के पास कुछ भी नहीं होगा वेरोनिका ने कहा कि अगर तुम मुझे सचमुच में इतना चाहते, तुम्हें तुम्हारी वाइफ होती, अब तुम तुम्हारी वाइफ के पास जाओ एक राद एक सुल्तान ने वेनिस पर हमला कर दिया था वेनिस के पास बहुत दी कम शिप्स थे हैं इन्हें सुल्तान के अगेस्ट वोर पर जाने पढ़ने वाला था मारको रियलाइस करता है कि शायद वो वेरोनिका से फिर मिलना पाएगा इस वज़े से उसके पास कया वो से कहता है मुझे तुमसे कहना का कोई भी हक नहीं पर फिर भी मैं सिर्फ तुम्हें अपने लिये चाता हूँ मैं तुम्हें कभी भी शेर नहीं कर सकता प्लीज मुझे पर ट्रस्ट करो मैं तुम्हारे ट्रस्ट अन करूंगा तुम मेरे साथ चलो वेरोनिका कहती है कि मैं कोर्टीजान हू मारको ने कहा कि अप से नहीं तुम अप से एक पोईट हो वेरोनिका भी उसके साथ जाने के लिए मान गई थी यह मदर देखकर बहुत ही गुसा हो जाती है कैती है यह बहुत ही बड़ी गलती तुम कर रही हो तुमें कोर्टीजान का बहुत ही अच्छा टालेंट है यह तुम वेस्ट कर दोगी पर विहरोनिका इस बात को नहीं मान दी मारको और वहरोनिका फिर अलग-अलग पलेसेस पर गए एक दुसरे के साथ अपना टाइम बहुत ही beautifully spent करते है अगर Venice को बचाना है तो उन्हें Paris की Emperor की जरुएत है वो अपनी ships उन्हें दे सकता है इससे वो वार जीत सकते है तो यह Emperor Venice में आने वाला था इसके लिए Marco को भी भुलाया जाता है एमपरर यहाबर बहुच गया उसने का वेनिस की कोर्डिजान्स बहुत ही famous है मुझे सारी देखाओ इन सब कोर्डिजान्स में उसने वेरोनिका को choose किया वेरोनिका एक काम नहीं करती थी पर पैर इसको बचाने के लिए यह करने के लिए वो ready हो जाती है रात में वे किंग के पास बोची किंग के बहुत ही अलग sexual desires थे वेरोनिका उसे भी प्लीज करती है किंग इससे खुश हो गया और वेनिस की मदद करने के लिए अब वो ready था इस सारी बातों से मारको upset हो गया था वेरोनिका गयती है तुम अमनी wife के साथ हर रोज सोते हो यह तुम्हारी duty है उसी तरीके से मेरी भी यह duty थी मारको बहुत ही hard था और इसके बाद वो war के लिए चला कया जो भी लोग वेरोनिका के पास as a client आते है उन सारों की wife ने उसे बुला लिया वो बुछ थी कि हमारे husband कैसे है क्या वो जिन्दा है वेरोनिका ने सब को बताया पर actual में ने पूछना था कि उनके husband को इस तरह के से please कैसे कर पाती है वेरोनिका उन्हें सिखाने की कोशिश करती है पर इस पर मारको की wife बहुत जादा गुस्सा होगी उन दोनों की fight होने लगे थी पर वेरोनिका की friend ने वेरोनिका की side लिए वेरोनिका को घर चोड़ते हो friend ने का जब मेरी बेटी बड़ी होगी तो मैं चाहती हो वो भी तुम्हारी तरह courtisan बने तुम उसे train करना वेरोनिका कहती है गलत है फ्रेंड ने कहा कि तुम्हारे पास जो फ्रीडम है यह हमें नहीं मिल पाता अगर ऐसा ही चलता रहा तो मेरी बेटी भी शादी करेगी उसे भी बच्चे होंगे उसकी लाइफ एक केज की तरह बन जाएगी वेरोनिका कहती है पर मेरी लाइफ भी एक केज की तरह ही है पर उसकी फ्रेंड मानती नहीं 16th century में Venice में एक प्लेग आया था यही प्लेग फिर हमें मूवी में दिखाया जाता है इस प्लेग की वज़े से बहुत सारे लोगों की डेथ हो गए Church के लोगों को लगता था कि आजकल जो भी सब चल रहा है इसी वज़े से God उने पर नाराज है सारीlogo कोर्टिजांस को उन्होंने अरिष्ट कर लिया था चर्च के लोगोंने पूरी city को को अरिष्ट कर लिया और सारी हारी partyzone को भी अरिष्ट कर लिया था मारको जब वार से वापस आया तो क्या चल रहा है इसके बारे में पता चलने के बाद वो डारेक्ली वहरोनिका के पास पोचता है वहरोनिका अब भी सेफ थी उसके पास आकर उसे गले लगा लेता है उसने कहा कि प्लीज मुझे माफ कर दो यह दोनों एक दूसरी से मिलकर बहुत खुश थे इस प्लेक की वज़े से वहरोनिका की मदर की भी डेथ हो जाती है मदर ने वहरोनिका को जो भी बनने के लिए कहा था इस वज़े से उसे सौरी कहती है वहरोनिका को भी चर्ज के लोग अरेस्ट कर लेते है मारको अपने किंग के साथ मिलकर उसे बाहर निकालने की कोशिश करता है पर चर्ज ये किंग से ज़्यादा पावरफुल हो चुका था तो कुछ भी कर भी नहीं सकते है वेरोनिका पर केस चला जाता है कि उसने अपने सारे क्लाइन्स को अपने वश में कर लिया था उसे बताया गया कि अगर तुमने अपने सीन्स को मान लिया तो हम तुमें जाने देंगे वेरोनिका जो काम करती है इस वज़े सो प्रावड थी तो कन्फेस करने के लिए रेडी नहीं थी यहाँ कोड में हम मारको के फ्रेंड को भी देखते हैं जिसने कोड को जॉइन किया था वेरोनिका के खिलाफ वही सारी बाते बोल रहा था मारको ने का कि मेरा फ्रेंड वेरोनिका को पा नहीं पाया इस वज़े से इसका वो बदला ले रहा है मारको का फ्रेंड गहता है इसने मुझे भी वश में कर लिया था इसे वज़े सारी चीज़े मैंने की थी वेरोनिका से पूछा जाता है कि तुमने इस सब किया क्यों वेरोनिका ने का कि मेरे बास कोई भी आप्शन नहीं था मैं शादी कर नहीं सकती थी अलग काम करना मुझे अलाओर नहीं था आज की दिन का कोट एक खतम कर दे रात में मारको वेरोनिका से मिलने के लिए वो गयता है अगर तुम बीछे नहीं आटी तो यह लोग तुमें मार डालेंगे प्लीज वो लोग जो भी कह रहे हैं इस बात को कनफेस कर दो वेरोनिका ने कहा कि मैंने लाइफ में बहुत सारी चीज़ों को लेकर कॉंप्रमाइस किया है अगर मुझे पर जो भी इलजाम लगे इसे मैंने मान लिया तो मेरी सोल मेरे पास नहीं रहेगी अगली दिन वेरोनिका कनफेस कर दिये मेरे लिए प्रेयर है अगर मैं फिर भी कल्परीट हूँ तो आप मुझे सजा दे सकते हो उसे सजा होने ही वाली थी पर मारको कोट में उट गया उसने का कि अगर एक गुनेगार है तो मैंने भी उसकी हेल्प की थी इस सिटी में सिर्फ मैं ही उससे प्यार करता हूँ ऐसा नह कि वैरोनिका ने इतना बड़ा क्राइम नहीं किया है हमें रेकंसीडर करना चाहिए मारको ने वैरोनिका को बचा लिया था उसे कोई भी सजा नहीं हुई मारको और वैरोनिका एक दुसरे कुगले लगाते हैं और इसी मूमेंट पर एंड हो जाती है एंड क्रेटिट में ब वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज से लाइक कर दीजेगा यह बहुत सारी मुविस लेकर आते रहता हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिविशन आइकों नमें मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक निमुवी के साथ तो तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखें